जमशेदपुर में हुए हिंसक पथराव के पीछे कौन, किसकी साजिश है और माहौल बिगाड़ने की कोशिश कौन कर रहा है, कई ऐसे सवाल हैं। लेकिन जवाब देने के लिए मेरे साथ इस वक्त झारखंड के जमशेदपुर पूर्वी से विधायक सरयू राय मौजूद है बातचीत करने के लिए। पूरे घटनाक्रम के दौरान आप जमशेदपुर में थे।
देखिए, जमशेदपुर कम्युनली सेंसिटिव जगह है, मगर बाय एंड लार्ज यहाँ के लोग शांतिपूर्ण हैं, लोग चाहते नहीं हैं लड़ना। अब कोई ना कोई घटना एक ऐसी हो जाती है जिस कारण से उत्तेजना होती है, प्रशासन हस्तक्षेप करता है, ऐसी ही घटना हुई है। अब अफवाह उड़ गई कि एक मंदिर के रामनवमी के झंडे में लोगों ने मांस बांध दिया है। उस पर लोग बैठे थे, विचार कर रहे थे मंदिर में। तब तक इफ्तार पार्टी में जो आए थे उनमें से कुछ लोगों ने हमला कर दिया। उसमें कुछ लोग उत्तेजक भाषण भी कर रहे थे। अभी तात्कालिक उत्तेजना की शुरुआत यहीं हुई और ये
इफ्तार पार्टी से जो लोग पार्टी करके निकले वो पत, पथराव करने लगे।
पथराव करने आ गए। अब ये शास्त्री नगर के दो गलियों का मामला है। पुलिस चूँकि शुरू में पुलिस ने जब इसमें इंटरवीन किया, संख्या कम थी, तो मस्जिद आसपास के घरों से पत्थर चलने लगे, पुलिस घायल हो गई, वो भी रिएक्शन में थी और इन्फोर्समेंट ज़्यादा हुआ। पुलिस ने मारना पीटना शुरू किया, सब लोग भाग गए। उसी रात में कंट्रोल हो गया था। अब पुलिस को ये चाहिए था कि शिनाख्त करती, छानबीन करती, अनुसंधान करती कि इफ्तार पार्टी से कौन आए, कौन तरह के लोग थे, लोकल लोग थे या बाहर के कुछ लोग आकर उन्होंने माहौल बिगाड़ दिया। ये
क्या लूप होल्स रहा सर, पुलिस की तरफ से क्या लूप होल्स रहा?
पुलिस कुछ जरूरत से बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई इस मामले में, और इसकी पृष्ठभूमि में रामनवमी के समय के झंडे निकलने का जो माहौल था, पुलिस के मानसिकता पर भी वो था, यहाँ के हिंदू मानसिकता पर भी था। अब पुलिस उसी मानसिकता में जरूरत से ज़्यादा बल का प्रयोग किया, उन्होंने फोर्स का इस्तेमाल किया, कुछ घंटों में कंट्रोल हो गया, तो उसको वहीं तक सीमित मान के पुलिस का काम होना चाहिए था कि अनुसंधान करे कि किसने किया, जो अवतार पार्टी में थे उसमें कौन लोग थे, किस तरह के लोग थे, इसकी शिनाख्त करती, दोषी पकड़े जाते, सक्रियता बढ़ गई। अब पुलिस का आजकल प्रशासन का एक होता है कि अब मस्जिद के आसपास से पत्थरबाजी हो रही थी, कई लोग पकड़े गए, करीब 45-46 लोग पकड़े गए। तो एक बैलेंसिंग एक्ट होता है कि भाई इतने मुसलमान पकड़ लिए तो कुछ हिंदू को भी पकड़ना जरूरी है। तो उन्होंने हिंदू के एक बड़े नेता अभय सिंह ने बीजेपी के, उनको भी पकड़ लिया। विश्व हिंदू परिषद के लोग सीनियर एसपी से मिलने गए, मेमोरेंडम देने गए, उनको भी पकड़े, कुछ जेल में भेज दिया और कुछ अभी भी हाजत में बंद है।
अच्छा, मतलब मेमोरेंडम देने गए और उनको थाने में हिरासत में फिर ले लिया गया।
ने फिर ले लिया।
अच्छा,
अभी भी उसमें से कुछ लोग साकची थाने में आज भी बंद हैं। अभी भी
ये, ये क्यों किया?
अब से वही जाने क्यों किया। मुझे लगता है कि बैलेंसिंग एक्ट होता है कि पकड़ लिया है चालीस पैंतालीस मुसलमान को तो कम से कम पच्चीस हिंदू को भी तो पकड़ें।
तो इसलिए पकड़
तो तो लोग पकड़े गए हैं। और विश्व हिंदू परिषद के लोग जब गए, समय लेकर ग्यारह बजे गए, तो ये कहीं से उचित नहीं लगता है कि उनको वहाँ गिरफ्तार कर लिया जाए। तो एक अनुसंधान शिनाख्त की जो बात होती है,
पुलिस की कार्रवाई पुलिस की कार्रवाई पर सवाल उठा रहे हैं।
पुलिस की जो कार्रवाई है वह कार्रवाई बैलेंस नहीं है।
नहीं, एक तरफा है।
पुलिस पुलिस खुद ही अपनी ऐसी मानसिकता बना ली है, जैसे हम समाज में भय कायम करेंगे, दबाव डालेंगे तो लोग हमारे कंट्रोल में रहेंगे। ऐसे ऐसे समय में परसुएशन करना चाहिए था, समझाना बुझाना, अधिक से अधिक लोगों को लगाना कि भाई माहौल में शांति व्याप्त हो, और तब शांति व्याप्त रहे तब पुलिस इसका अनुसंधान करे। मेरे हिसाब से ये होना चाहिए था, मगर ऐसा हुआ नहीं। पुलिस ने बल प्रयोग किया, बल प्रयोग करने के बाद भी लोगों को गिरफ्तार करना, अभय सिंह हैं, अभय सिंह हमारे खिलाफ चुनाव लड़े थे, मुझसे उनके कभी भी बहुत अच्छे रिश्ते नहीं रहे हैं, फिर भी छः बजे सुबह पचास की संख्या में पुलिस घर घेर लेती है और दरवाजा तोड़ देती है, दरवाजा तोड़ के उनको गिरफ्तार करती है। तो लगता है कोई एक सातिर अपराधी को पकड़ने पुलिस गई हो। तो पुलिस का जो एक्शन हुआ, ओवर एक्शन हो गया। आज वही माहौल में अधिक अशांति पैदा किए हुए हो। मैं तो अभी भी कहूँगा कि कंट्रोल हो गया है, अब अपने अपना अनुसंधान शुरू करिए, शिनाख्त शुरू करिए, कोई उपद्रवी तत्व उसको पहचानिए। ऐसे किसी को पकड़ लेंगे और पकड़ के खाना खाना पूर्ति कर देंगे कि हमने लोगों को पकड़ लिया, ये ठीक नहीं है। इसलिए इस मामले में मेरी नज़र में पुलिस को जिस तरह से बैलेंस तरीके से काम करना चाहिए वैसा नहीं करके, ये भी ये एक बल है, फोर्स हम है, और साहब किसकी हिमाकत है कि हमारे फोर्स के सामने कुछ ऐसा करेगा।
बड़ा सवाल ये है कि कोई भी प्रशासन अगर आ, अगर इस तरह से एक तरफा कर रही है तो इसके पीछे क्या उनको आदेश दिया गया है इस वजह से ऐसा कर रही है कि हम एक तरफा जो है वो पकड़ लेंगे?
यहीं पर ये शंका उत्पन्न होती है कि पुलिस का जो एक्शन है संतुलित नहीं है, तो कहीं ना कहीं से निर्देश आ जा रहा है जिससे पुलिस बाध्य हो जा रही है कि हमको कुछ कार्रवाई करनी है। लगाने वाले आरोप भी लगाते हैं किसका निर्देश है, कैसा निर्देश है, मगर पुलिस को अपनी भूमिका इसमें स्पष्ट करनी चाहिए। अगर कहीं पुलिस से कुछ नाजायज, कुछ गलत, कुछ ज़्यादा हो गया है तो महसूस करना चाहिए और आज भी परसुएशन करना चाहिए, संवाद करना चाहिए लोगों से, और अधिक से अधिक जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं उनको लगाकर दोनों पक्ष को समझाने बुझाने का की कोशिश होनी चाहिए। अब तो छोटी घटना ने बांट दिया जमशेदपुर को, हिंदू अलग हो गए, मुसलमान अलग हो गए, साहब संवाद ही नहीं है। हम लोगों के मित्र हैं मुस्लिम इलाके में, बहुत अच्छे संबंध हैं, मगर आज तक हम लोग भी नहीं कर पा रहे हैं कि उनको परसुएट करें अपने समाज में, आप साहब कोशिश करिए कि अशांति नहीं हो और उपद्रवी तत्व हैं वो पहचान लिए जाएं।
पर इस तरह के लोग कौन है, किनकी मानसिकता उनको ये कहती है कि आप आ, किसी धार्मिक झंडे में मांस का टुकड़ा लगा दीजिए, और किसकी मानसिकता ये कहती है कि इस बात पर आप पथराव करने लगेंगे? ये किस तरह की मानसिकता है?
देखिए, ये उत्तेजना फैलने फैलाने वाले कुछ तत्व रहते हैं, वो चाहते हैं कि हम कुछ ऐसा करें जिससे अशांति फैले। हाँ, ये गलत है, पूरी तरह गलत है और वे सफल हो जाते हैं। अब उन्हीं की मानसिकता के अनुसार पुलिस या जो संतुलित मस्तिष्क के लोग हैं वो भी कार्रवाई करने लगेंगे तो स्थिति और गंभीर होती है।
मतलब आप कह रहे हैं कि जिस विकृत मानसिकता ने हिंसा फैलाने पर मजबूर किया, उसी मानसिकता पर पुलिस भी काम कर रही है कि एक तरफा कार्रवाई
पर काम करिए। एक तो इनको गुमान है कि साहब हम फोर्स हैं, हम एक बल हैं और हम लोगों को दबा देंगे, हम समाज में भय पैदा कर देंगे और तब नियंत्रित रहेंगे। ये बहुत पुरानी थियरी रही है और कई सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं, पुलिस मैनुअल्स में हैं, इनकी मीटिंग्स में हैं, सेमिनार्स में बात आते हैं कि कैसे हमको नियंत्रण करना चाहिए। तो ये हुआ नहीं। अगर आपने ही बना दिया शांति समितियों को और आप ही ने बना दिया अखाड़ा समितियों को और आप ही उनको मीटिंग बुला के उनको गालियां दे रहे हैं, उनको धमका,
क्या कह रहे हैं मीटिंग में?
मीटिंग में उन्होंने ये कहा कि भाई आप लोग ऐसे हैं, एमएलए एमपी जो नहीं बन सकता है वो आदमी शांति समिति में हो जाता है और आप पुलिस के पास आते हैं, एंटी कार्ड दे दो, हमारे लिए बना दो। जब आपको मोहल्ले में कोई पहचानता ही नहीं है तो शांति समिति में क्यों आते हो, आप लोग केवल पैरवी करते हो। इसको बड़ी आक्रामक, बहुत एग्रेसिवनेस के साथ जो पुलिस के प्रमुख हैं उन्होंने लोगों के सामने रखा तो लोगों ने सुन लिया।
कि मतलब शांति समिति में बन आ जाते हैं जब आप मोहल्ले में कोई नहीं जानता है।
हाँ, कोई जानता नहीं है, हमारे यहाँ आईडी लेने आते हो कि लोग हमको पहचाने कि हम शांति समिति के हैं, तो जब क्यों आप बन जाते हो शांति समिति में? इस तरह की बातें उन्होंने की तो लोगों ने भय से कहिए या हम, कोई सीनियर पदाधिकारी है सामने है, हम चुप हो जाते हैं। मगर ऐसे समय की जो चुप्पी होती है मन में बड़ी एडवर्स रिएक्शन होता है। ऐसी प्रतिक्रिया हिंदू मानसिकता में भी थी, तो थोड़ी चिंगारी फैल गई तो लोगों ने उस बात को बहुत बड़ा बतंगड़ बना दिया।
ठीक है,
तो इसमें शासन प्रशासन को संतुलित रूप से आज भी काम करना चाहिए। अभी भी ये अपने रवैया को बदल दें कि इनको जेल भेज दें, उनको जेल भेज दें, उनको कार्रवाई कर दें, उनको पीट दें, इससे समस्या बढ़ेगी, घटेगी नहीं।
ठीक है, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो प्रशासन ने जमशेदपुर हिंसक तनाव पर जो काम किया है उससे जाहिर सी बात है संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं। सरयू राय का बयान है कि एक तरफा कार्रवाई करने की कोशिश की है प्रशासन ने। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जो लोग शांति समिति के सदस्य हैं उनको भी जो है उनके साथ जो उनका व्यवहार रहा है पुलिस का, प्रशासन का, वो बेहतर नहीं रहा है। बेहतर था कि इस पूरे मामले में रिसर्च करते, लेकिन रिसर्च करने के बजाय एक तरफा कार्रवाई करके और ज्यादा हिंसा को भड़काने या यूं कह लीजिए कि तूल देने की कोशिश प्रशासन द्वारा की गई है। अपने सहयोगी नीरज और राजेश के साथ निधिश्री, ABP न्यूज, जमशेदपुर।